नमस्कार मित्रों मित्रों यदि आप घर बना रहे हैं तो एक विशेष ध्यान रखें कि जो घर में बीम आप बनाते हैं, बीम डालने पड़ते हैं छत में, तो अपने बेडरूम में विशेषकर ध्यान दें कि बीम ऐसी जगह ना हो बीच में जहां पर आपका सोने वाला बेड हो। अगर बेड आपका बीम के बिल्कुल नीचे आएगा तो आपको मानसिक तनाव रहेगा, सोने में आपको बहुत दिक्कतें आएगी और स्वास्थ्य खराब रहेगा और विशेषकर पति पत्नी के आपसी झगड़े भी रहेंगे। और साथ में मित्रों, यदि आपका बेड पर जो गद्दे लगे हैं वो दो गद्दे हैं तो वो प्रयोग ना करें, एक सिंगल गद्दा छः बाई छः वाला लेकर के आएँ। ये जो दो गद्दे होते हैं ये बीच में जो दरार होती है वो पति पत्नी के संबंधों में भी दरार डाल देती है। और साथ में गद्दों का जो रंग हो वो भी आप रेड कलर का बिल्कुल ना लगाएं, ये विशेष ध्यान रखें। यदि आपका बीम बीच में आ भी जाता है तो आपको उसके लिए एक उपाय बता रहा हूं, वो भी साथ में कर लें। एक लाल रंग का रिबन लें और दो बांसुरियां लें, ऊपर नीचे करके उसे बांध लें, बांध करके रिबन के साथ उसे उस बीम के बीच में कहीं भी हैंग कर दें, लटका दें। इससे कुछ हद तक वास्तु दोष बीम का जो है वो कम हो जाता है। धन्यवाद।